नमस्कार, स्वागत है आपका Mechtech ITI YouTube channel में। Mechtech ITI YouTube channel में इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के लगभग सभी ट्रेड्स के एग्जाम्स की तैयारी हम करवाते हैं। इसी क्रम में हमने एक सीरीज़ बनाई है जो कि employability skill से रिलेटेड है। employability skill के सभी चैप्टर्स को हम, सभी चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम डिस्कस कर रहे हैं। इस क्रम में पहला चैप्टर था communication skill. communication skill के हम चार पार्ट्स में जो वीडियो लेकर के आए हैं उसमें बीस बीस क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं। आज के वीडियो में communication skill के अंतिम बीस क्वेश्चंस हैं जिनको डिस्कस करने के बाद communication skill चैप्टर यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। communication skill चैप्टर से लगभग यही क्वेश्चन इन्हीं में से जो भी पूछा जाता है यही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो आशा करते हैं कि आपने हमारे पिछले चार वीडियोस देखे होंगे। अगर नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उन्हें भी ज़रूर देखिए और साथ ही साथ आज के वीडियो को देखें। इस तरीके से आपका communication skill का चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। इस तरीके से आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहेंगे। हम रोज़ ही एक चैप्टर और उस चैप्टर के important questions employability skill के लेकर के आते हैं। हमारा प्रयास यदि आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही साथ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारे वीडियोस में क्या-क्या कमियां हैं जिन्हें हम सुधार सकते हैं। आशा करते हैं कि आप हमें मोटिवेट करते रहेंगे और अपना सपोर्ट बनाए रखेंगे। आपका सपोर्ट बनाए रखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुरू करते हैं employability skill chapter one communication skill का अंतिम पार्ट, पार्ट फाइव।
तो चलिए शुरू करते हैं employability skill के चैप्टर communication skill का पांचवा वीडियो का पांचवा पार्ट, जिसमें हम लेकर के आए हैं बीस क्वेश्चंस और ये इस चैप्टर का आखिरी पार्ट है। इसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर शुरू करेंगे। तो communication skill चैप्टर के आखिरी बीस क्वेश्चन आपके सामने है। पहला, जिनमें से पहला यानी क्वेश्चन नंबर इक्यासी आपके सामने है, identify a long term goal from the following. दिए गए चार ऑप्शन में से आपको लॉन्ग टर्म गोल सेलेक्ट करना है। लॉन्ग टर्म गोल आप जानते ही हैं, जो लंबे समय के लिए जो आप गोल तय करते हैं, जो एम तय करते हैं, उसे लॉन्ग टर्म गोल कहते हैं। तो पहला ऑप्शन है मास्टरिंग टाइपिंग स्किल, दूसरा ऑप्शन है working for a reputed company, तीसरा ऑप्शन है यूजिंग अ कंप्यूटर, चौथा ऑप्शन है लर्निंग अ फॉरेन लैंग्वेज। देखिए इनमें से टाइपिंग स्किल को आप जो सीखना चाहते हैं अगर, तो ये एक छोटा छोटे समय के लिए गोल है। कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, कंप्यूटर यूज़ करना चाहते हैं, तो ये भी छोटे समय के लिए गोल है। और फॉरेन लैंग्वेज सीखना चाहते हैं तो ये भी छोटे समय में सीखा जा सकता है। तो इसमें से बी आंसर सही होगा, working for a reputed company, क्योंकि किसी रेप्यूटेटेड कंपनी में काम करने के लिए आपको थोड़ा सा लंबे समय की आवश्यकता होती है, इसलिए इसका सही आंसर होगा B, working for a reputed company is a long term goal. अगला प्रश्न आपके सामने है, once we enter a work place our communication has to be. Work place में जब हम एंटर होते हैं तो हमारा communication किस तरह का होना चाहिए? ऑप्शन है पर्सनल, केयरलेस, प्रोफेशनल तथा यूजलेस। इसका सही आंसर है सी, प्रोफेशनल।
अगला प्रश्न आपके सामने है, the people with whom you will have to communicate at the work place include. The people with whom you will have to communicate at the work place includes. Work place में जिन जिन व्यक्तियों के साथ में आपको कम्युनिकेट करना है वे किस तरह के व्यक्ति होते हैं? तो आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है मोस्टली फ्रेंड फ्रेंड्स होते हैं, दोस्त होते हैं। दूसरा ऑप्शन है सुपरवाइज़र और कोवर्कर्स होते हैं। तीसरा ऑप्शन है फैमिली मेम्बर्स होते हैं। चौथा ऑप्शन है क्लासमेट्स। इसका सही आंसर है बी। वर्क प्लेस में आपके सुपरवाइज़र और कोवर्कर हो सकते हैं जिनके साथ आपको कम्युनिकेट करना होता है। अगला प्रश्न है, which of the following should be avoided while communicating at the work place. Work place में कम्युनिकेट करते समय दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन अवॉइड करना चाहिए? पहला ऑप्शन है आई कॉन्टैक्ट, दूसरा ऑप्शन है क्रॉसिंग आर्म, तीसरा ऑप्शन है स्माइल, चौथा ऑप्शन है लुकिंग एट योर फ़ोन। इसका सही आंसर है डी। वर्क प्लेस में जब वर्क प्लेस में जब आप कम्युनिकेट करते हैं, किसी से बात करते हैं, तो उस दौरान फ़ोन की तरफ नहीं देखना चाहिए। बाकी आप स्माइल कर सकते हैं, आर्म्स को क्रॉस करके रख सकते हैं, आप आई कॉन्टैक्ट रख सकते हैं, बस फ़ोन की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए। अगला प्रश्न है, what is the basic need for people at the work place to communicate. Work place में कम्युनिकेट करने के लिए लोगों के लिए सबसे बेसिक नीड, सबसे बेसिक ज़रूरत क्या है? तो आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है showing respect at and active listening, सामने वाले व्यक्ति को रिस्पेक्ट देना तथा साथ ही साथ अच्छी तरह से सुनना। दूसरा ऑप्शन है displaying positive body language, body language आपका पॉजिटिव होना चाहिए। तीसरा ऑप्शन है be willing to ask questions and a willingness to give feedback. आपके अंदर इस बात के लिए ललक होनी चाहिए कि आप क्वेश्चन भी पूछ सकें, साथ ही साथ फीडबैक भी दे सकें। और चौथा ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव। तो इसका सही आंसर है D, all of the above. Question number 86 आपके सामने है, what kind of emotional barriers can be overcome when people communicate. जब लोग एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं तो किस प्रकार के इमोशनल बैरियर्स जो रास्ते में रा, रास्ते का रोड़ा कह सकते हैं, तो किस तरह के इमोशनल बैरियर्स होते हैं जिनसे पीपल को, लोगों को ओवरकम करना चाहिए, निकलना चाहिए जब communication हम कर रहे हैं तब। तो इसमें से आपके ऑप्शंस हैं फियर यानी डर, दूसरा ऑप्शन है मिसट्रस्ट अविश्वास, तीसरा ऑप्शन है क्यूरियोसिटी और चौथा ऑप्शन है both A and B, fear and mistrust. इसका सही आंसर है डी, फियर एंड मिसट्रस्ट। डर और अविश्वास की भावना से हमें निकलना चाहिए। अगला प्रश्न आपके सामने है, men and women have different ways of communicating at a work place, understanding these differences relates to. यहाँ पर आपसे कहा जा रहा है कि मैन तथा वुमेन दोनों के कम्युनिकेट करने के, वर्क प्लेस में कम्युनिकेट करने के अलग-अलग तरीके हो सकते हैं और इन दोनों के बीच में जो डिफरेंसेस होते हैं, इन दोनों के तरीकों में जो डिफरेंसेस होते हैं, इन डिफरेंसेस को समझने के लिए ये इन डिफरेंसेस को समझना किसके अंतर्गत आता है? तो आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है कल्चरल सेंसिटिविटी, दूसरा ऑप्शन है जेंडर सेंसिटिविटी, तीसरा ऑप्शन है रिलीजियस सेंसिटिविटी, चौथा ऑप्शन है पॉलिटिकल सेंसिटिविटी। तो इसका सही आंसर है बी, जेंडर सेंसिटिविटी।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, when you need to explain a problem in your work place your communication has to be. जब आप कोई अपने वर्क प्लेस की प्रॉब्लम को एक्सप्लेन करना चाहते हैं तो आपका communication किस तरह का होना चाहिए? ऑप्शन है क्लियर एंड इलेबोरेट, साफ तथा विस्तृत। दूसरा ऑप्शन है शॉर्ट तथा शॉर्ट एंड क्विक, छोटा और जल्दी में। तीसरा ऑप्शन है वेग एंड क्विक, तो ये भी जल्दी में है। चौथा ऑप्शन है लॉन्ग एंड बोरिंग, लंबा और बोरिंग होना चाहिए। तो इसका सही आंसर है ए, क्लियर और इलेबोरेटेड होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है which of the options below need to be followed strictly at work place. किस दिए गए ऑप्शंस में से किस ऑप्शन को फॉलो करना स्ट्रिक्टली बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वर्क प्लेस पे? पहला ऑप्शन है request of a fellow worker, दूसरा ऑप्शन है मतलब पहला ऑप्शन है request of fellow workers, fellow workers की रिक्वेस्ट को को आपको ध्यान देना चाहिए। दूसरा ऑप्शन है policies and safety manuals, company की पॉलिसीज़ तथा सेफ्टी मैनुअल्स को स्ट्रिक्टली ध्यान देना चाहिए। तीसरा ऑप्शन है चॉइस ऑफ फूड, खाने में आपकी जो चॉइस है उसको ध्यान देना चाहिए, फॉलो करना चाहिए। चौथा ऑप्शन है नन ऑफ the, तो इसका सही आंसर है B, policies and safety manuals, इनको आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करना ज़रूरी होता है।
क्वेश्चन नंबर 90 आपके सामने है, which which of the following skill is important while speaking to customers while handling sales. जब आप सेल्स हैंडल कर रहे हैं तो दिए गए ऑप्शंस में से किस ऑप्शन में, किस ऑप्शन में आपको किस तरह के स्किल की आवश्यकता होती है जब आप कस्टमर से कस्टमर हैंडल कर रहे हैं, कस्टमर से सेल्स हैंडल कर रहे हैं। तो आपका ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल, दूसरा ऑप्शन है परसुएसिव स्किल, तीसरा ऑप्शन है बॉडी लैंग्वेज, चौथा ऑप्शन है लिसनिंग स्किल्स। इसका सही आंसर है C, sorry B, persuasive skill. अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर इक्यानवे, ninety one, when you check your watch frequently while speaking to a supervisor he or she will get. जब आप सुपरवाइज़र से बात कर रहे हैं और उसकी बात करने के दौरान बार बार अपनी घड़ी चेक करेंगे समय देखने के लिए, तो सामने वाले जो सुपरवाइज़र हैं उस वो कैसा महसूस करेगा? तो आपके ऑप्शन हैं एक्साइटेड, दूसरा ऑप्शन है अपसेट, तीसरा ऑप्शन है इरिटेटेड, चौथा ऑप्शन है सरप्राइज। इसका सही आंसर है सी, इरिटेटेड महसूस करेंगे। अगला क्वेश्चन है question number 92, professional networking is extremely beneficial because. जो प्रोफेशनल नेटवर्किंग होती है वो बहुत बेनिफिशियल होती है, बहुत फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि आपका पहला ऑप्शन है they make a large group of friends, दूसरा ऑप्शन है इट, मतलब पहला ऑप्शन है they make a large group of friend, इसकी वजह से एक लार्ज ग्रुप बन जाता है दोस्तों का। दूसरा ऑप्शन है it is fun to know many people, कई लोगों को जानने का मौका मिलता है, इसमें मज़ा आता है। तो तीसरा ऑप्शन है they can help us find go find good opportunities, उनकी वजह से आप अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को ढूँढने में मदद मिलती है आपको। आखिरी ऑप्शन है they can solve all our problems, वो आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर है C, they can help us find good opportunity, अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को ढूँढने में मदद मिलती है।
अगला क्वेश्चन है question number 93, effective and easy way to create a professional network are. एक प्रोफेशनल नेटवर्क बनाने के लिए इफेक्टिव तथा इजी तरीका क्या है? आपके ऑप्शंस हैं join online networking site like LinkedIn, दूसरा ऑप्शन है attend job fairs organised by both government and private companies, तीसरा ऑप्शन है keep in touch with your teachers and fellow student, चौथा ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन हम अपने पिछले एग्जाम वाले वीडियोस में भी डिस्कस कर चुके हैं जो हमने एग्जाम पर्पस से बनाया था। इस क्वेश्चन को आपको ध्यान रखना है, विगत वर्षों में ये क्वेश्चन आ भी चुका है। तो इसका सही आंसर होगा D, all of the above. एक अच्छा प्रोफेशनल नेटवर्क बनाने के लिए हमें इन चारों ऑप्शंस की आवश्यकता पड़ सकती है। क्वेश्चन नंबर 94 है आपका, it is useful to get recommendation and endorsement from, it is useful to get recommendation and endorsement from. इस अगर आप एंडोर्समेंट और रिकमेंडेशन दोनों ही चीज़ें हासिल करते हैं तो इससे आपको फ़ायदा होगा, लेकिन अब किससे हासिल करते हैं? आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है फैमिली मेम्बर्स, दूसरा ऑप्शन है फ्रेंड, तीसरा ऑप्शन है स्कूल टीचर, चौथा ऑप्शन है formers and former colleagues and friend. इसका सही आंसर है former colleagues and friend. Former colleague और फ्रेंड्स आपके जब रिकमेंड करते हैं तथा साथ ही साथ आपके प्रोडक्ट को एंडोर्स करते हैं तो उसमें आपको फ़ायदा होता है। अगला क्वेश्चन है question number 95, one effective way to make our social presence felt is. एक इफ़ेक्टिव तरीका अपनी सोशल प्रेजेंस फेल्ट करने का, फील करने का आपका है। और दिए गए ऑप्शंस में से पहला ऑप्शन है create a page about a on a social media, social media में अपना एक पेज क्रिएट कीजिए। दूसरा ऑप्शन है keep sending message to people about our qualification, लोगों को लगातार मैसेज भेजते रहिए अपनी क्वालिफिकेशन के बारे में। तीसरा ऑप्शन है keep sharing image and videos, images और वीडियोज़ जो है लगातार आप शेयर करते रहिए लोगों को। चौथा ऑप्शन है maintain secrecy about our self, अपने बारे में सीक्रेसी मेंटेन करिए, गोपनीयता मेंटेन करिए। तो इसका सही आंसर है A, create a page about us on social media. Social media पे अपने लिए अपने बारे में एक एक पेज क्रिएट कीजिए तो जिससे आपकी सोशल प्रेजेंस पता चलती रहेगी। अगला प्रश्न आपके सामने है, प्रश्न नंबर छियानवे, ninety six, keeping our resume and contact card ready during networking event can help us find. जब कोई नेटवर्किंग इवेंट हो रहा है, उस नेटवर्किंग इवेंट के लिए अगर आप अपना रिज्यूम तैयार रखते हैं, साथ ही साथ अपने कॉन्टैक्ट कार्ड्स तैयार रखते हैं, तो इससे आपको मदद मिलती है। किन चीज़ों में मदद मिलती है आपको ये बताना है। पहला ऑप्शन है गुड फ्रेंड्स, अच्छे दोस्त ढूंढने में। दूसरा ऑप्शन है जॉब अपॉर्चुनिटीज़, अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढने ढूंढने में। तीसरा ऑप्शन है unwanted companies, sorry unwanted companion, unwanted साथियों को ढूंढने में। तो चौथा ऑप्शन है ओल्ड फ्रेंड्स, ओल्ड फ्रेंड्स को ढूंढने में। तो इसका सही आंसर है बी, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढने में आपको मदद मिलती है।
क्वेश्चन नंबर 97 आपके सामने है, प्रश्न नंबर संतानवे, why should we keep personal information private in social media. Social media में आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन थोड़ा प्राइवेट करके रखनी चाहिए, पब्लिक, पब्लिक नहीं करनी चाहिए। उसके पीछे कारण है, पहला ऑप्शन है our families will know about it otherwise, आपकी फैमिलीज़ को पता चल जाएगा। दूसरा ऑप्शन है potential employers will do a background check. दूसरा ऑप्शन है पोटेंशियल जो एम्प्लॉयर्स होते हैं वो बैकग्राउंड चेक भी करते हैं। तीसरा ऑप्शन है our friends will share it to others, अब हमारे दोस्त उसे दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं। चौथा ऑप्शन है some people may misuse private information, कुछ लोग आपकी प्राइवेट इन्फॉर्मेशन को मिसयूज़ कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर है डी, कुछ लोग आपकी प्राइवेट इन्फॉर्मेशन को मिसयूज़ कर सकते हैं, इसलिए अपनी प्राइवेट और पर्सनल चीज़ों को, पर्सनल नॉलेज को उसे जो है सोशल मीडिया पे जो है पब्लिश नहीं करना चाहिए। अगला प्रश्न आपके सामने है question number 98, professional networking can be done through. Professional networking कैसे बनाई जा सकती है, कैसे की जा सकती है? आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है ऑनलाइन ओनली, दूसरा ऑप्शन है फेस टू फेस communication, तीसरा ऑप्शन है both online and face to face, चौथा ऑप्शन है नन ऑफ द अबव। तो इसका सही आंसर है C, both online and face to face में। LinkedIn is a website that can be used to, LinkedIn एक वेबसाइट है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं किस लिए? आपका पहला ऑप्शन है meet new friends of our profession, आपके प्रोफेशन के दूसरे दोस्तों से मिलने के लिए, नए दोस्तों से मिलने के लिए। दूसरा ऑप्शन है share photos and videos of our profession, अपने प्रोफेशन की फ़ोटोज़ और वीडियोज़ को शेयर करने के लिए। तीसरा ऑप्शन है वॉच मूवीज़, मूवीज़ देखने के लिए। चौथा ऑप्शन है wish people to on their birthday, लोगों को उनके बर्थडे पर विश करने के लिए। तो इसका सही आंसर है A, meet new members of our profession, आपके प्रोफेशन के नए मेंबर्स को मिलने के लिए। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 100, job fairs are great places for professional networking because you can find like minded people there. Job fairs are great places for professional networking. Job fairs जो होते हैं, जो रोज़गार मेले होते हैं, रोज़गार मेले अच्छी जगह होते हैं प्रोफेशनल नेटवर्किंग के लिए, क्योंकि वहाँ पर आपको you can find like minded people there. एक तरह के, अ, दिम-, अ, मतलब एक ही तरह के दिमाग के लोग आपको वहाँ पर मिल सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है you can meet prospective employers there, वहाँ पर आप, अ, अलग-अलग प्रोस्पेक्टिव एम्प्लॉयर्स से मिल सकते हैं। तीसरा ऑप्शन है you can learn about opportunities available in your field, आपको पता चल सकता है कि आपकी फील्ड में कितनी तरह की अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं। और चौथा ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव, तो इसका सही आंसर है ऑल ऑफ द अबव।
आज के वीडियो का तथा employability skill के chapter first communication skill chapter का ये अंतिम प्रश्न आपके सामने आ चुका है। प्रश्न नंबर 101 है, how often will you contact people in your professional network. Professional network में आप लोगों से कितना मिलते हैं, तो आपके ऑप्शंस हैं whenever you need something, जब आपको किसी चीज़ की आवश्यकता होती है। दूसरा ऑप्शन है communicate only when they contact you, आप तभी कम्युनिकेट करते हैं जब सामने वाला व्यक्ति आपको कॉन्टैक्ट करता है। तीसरा ऑप्शन है keep calling them every day, आप रोज़ उनसे बात करते हैं। चौथा ऑप्शन है maintain a regular and meaningful communication, आप उनसे रेगुलर तथा एक मीनिंगफुल जो है संवाद बना करके रखते हैं। तो इसका सही आंसर है D, maintain a regular and meaningful communication. तो ये थे आज के 21 क्वेश्चन और communication skill chapter, employability skill के पहले चैप्टर communication skill के 101 क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं। आज का जो वीडियो था ये इस सीरीज़ का, इस सीरीज़ के चैप्टर 1 का पांचवा वीडियो है। इसके बाद हम लेकर के आएंगे चैप्टर 2 के वीडियोस। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा हो। अगर आपको ये हमारा प्रयास अच्छा लग रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही साथ हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इस चैनल में ITI के एजुकेशन से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशंस मिलती रहेंगी। ITI के डिफरेंट ट्रेड्स की एग्ज़ाम्स की तैयारी हम करवाते रहेंगे। हमारे इस प्रयास को सफल बनाने में हमारी मदद करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और साथ ही साथ दोस्तों के साथ शेयर भी करें। इससे हमें मोटिवेशन प्राप्त होता है। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।